पत्र का द्रश्ठी कौन हम सब के सामने रखें देश के एसस्वी प्रधान मंत्री आदर्णी मोधी जी हमारे भारती जन्ता पार्टी के रास्ट्री अध्यक्ष आदर्णी अमिजी शाह हमारी भारत सरकार की विरेश मंत्री बहन सुस्मादे भारत सरकार के वित्त मंत्री स्रिमान अरुण जेटली जी स्रिमान थाबरचन जी गहलोद भारत सरकार के सामाजिक न्याय मंत्री और हमारे अखेल भारती शंगठन मंत्री स्रिमान रामलाल जी इस कारकम में मोजूद सभी सम्मानित देवियोयम सज्जनों और हमारे सभी सम्मानित पत्रकार मित्रों अभी अभी आपके समक्ष संकल्प पत्र हमारे आधनी प्रधानमंत्री जी के द्वारा और आधनी अध्यप जी के द्वारा बीमोचित हुआ है यह संकल्प पत्र कैसे तयार हुआ है इसके संबंद में बहुत ही संचिप्त में आप सब को मैं जानकारी देना चाहूँगा 2009 लोग सब्वा चुनाओ के लिए यह संकल्प पत्र बनाने के लिए हमारे राजस्वी अध्यक्षी ने मेरी अध्यक्ष्टा में एक समिद का गठन किया और मेरे साथ 12 लोगों को भी उसमें नामित किया था और संकल पत्र को multi-dimensional बनाने के लिए 12 सुरेणियों में भी उसे विभाजित किया था इतना ही नहीं बलकि हर विशय के लिए एक अलग से सब कमेटी भी उन्होंने बनाई थी इन सारी कमेटीज और सब कमेटीज ने अपने अपने वीश्यों पर बहुती ब्यापक विशार किया है गंभीरता पुर्वक विशार किया है जिसके फलसरूब आज यह संकल पत्र एक विजनरी और भेरी प्रैक्टिकल दस्तावेज बन पाया है जिसे आप सब के समक्षाज प्रस्तुत किया गया है बित्रोई शंकल पत्र के माध्धम से हम नए भारत के निर्माण में 130 करोड देश वासियों की आकांग्शाओं को विजन डाकुमेंट के रूप में प्रस्तुत कर रहे हैं यह संकल पत्र आपके बीच रखते हुए मुझे संतोस की ही अनभूत नहीं हो रही है बलकि गवरों की भी अनभूती हो रही है कि हमारे संकल पों में करोड देश वासियों की सहभाविता का भी पूरी तरसे तमावेश है भारत के मन की बात जिसकी चर्चा भी भुपेंदर जी यादों ने की है कि माद्यम से देश के सभी श्यत्रों सभी वर्गों और सभी समुदायों के साथ विश्त्रित यों ब्यापक संबाद के बाद अपने देश्चकोंड का यह दफ्तावेश आज हम लोगों ने देश के सामने रखा है इस दफ्तावेश में जीतने भी हमने संकल प्रदर्ज किये हैं उसके माद्यम से हम नए भारत के निर्मान की और कडम बढ़ा रहे हैं तेश दिकास की राह पर तेजी के साथ बढ़ा है जैसा अभी रास्तियत जग जी ने बतलाया कि वर्ल्ड की समय फास्टेस्ट ग्रोइंग एकोनामी एदी किसी कंट्री की है तो भारत की है अंतरास्ती जगत में भारत की प्रतिष्टा बढ़ी है और हम अब धीरे धीरे वर्ल्ड की टाप थ्री कंट्रीज में एकोनामी की साइज को लेकर वर्ल्ड की टाप थ्री कंट्रीज में आना चाहते हैं यह हमारा संकल्प है 2014 के पहले UPA के साथनकाल में ठक पड़े विकास को पुनह पटरी पर लाना यह हमारी सरकार के तिये बहुत शुनोती भरा काम था परंतु हमारी सरकार ने शुनोती को सीकार किया और इस स्वंबन में हमने काम्यावी भी हासिल कि यहां तक हमारे प्रधानमंत्री जी का प्रचन है और उनके नेतृत की सरकार इन दोनों के प्रती मैं विश्वास के साथ कह सकता हूँ कि देश की जनता का विश्वास भी बढ़ा है और विश्वास ही नहीं बढ़ा है बलकि देश की जनता का भरोसा भी उनके प्रतिबढ़ा है इसमें भी कहीं दोमत नहीं है कि विकास का चक्का इस समय तेजी के साथ चलना प्रारम्ब हुआ है जहां आवश्यक हुआ है चंजज करने में भी रंचमातर संकोच नहीं किया है जहां तक देश की बाह और आंतरिक सुरक्षा का प्रश्ण है उसको सुनेशित करने के लिए हमने भरपूर प्यत्न किया है और देश वाश्यों के बंद में सुरक्षा का भाव भी पैदा करने में काफी हद तक काम्याबी हासिल की है यह सब करते हुए हमने एक responsible, एक sensitive और एक form conviction वाली सरकार की मिसाल देश वाशियों के समच्छी प्रस्तुत की है हमारी सरकार ने people participation को good governance का एक महत्पूर अंग माना है हमने policy making में भी लोगों की भागीदारी टाइक की है और इस संकल्प के निर्मान बे भी जन भागीदारी को पूरी तरह से सुनिश्चित करने की भरपूर कोशिच की है भारत के मन की बात को जानने के लिए हम लोगों ने एक लंबा कारिकम चलाया है हमने करोडों लोगों से संपर किया है और अलग-अलग माध्धम चे लाखों सुयाओं भी हमको प्राप्त हुए है लगबग तीन सो रत लगबग साथ हजार साथ सो सुयाओं पेटियां और एक सो दस से अधिक संबाद कारिकम और चार हजार से अधिक भारत के मन की बात के कारिकम यह संपर्ण हुए है इतना है नहीं हम लोगों ने सोसल मीडिया का भी साहरा लिया है सोसल मीडिया के माध्धम भी लोगों के मन के बात को समझने की हम लोगों ने अपनी तरफ से भर पूर कोशिश की है साथ ही जिसेशग्यों के साथ भी हमारे टीम के जो प्रमुक सदस्ते उनका बैठना हुआ है हम लोगों का भी उनके साथ बैठना हुआ है उनके साथ भी हम लोगों ने बरामर्ज किया है जहां तक इस संकल पत्र का पासन है हमारा संकल पत्र पिछले पांच वर्षों की उपलब्धियों को आधार मानकर अगले पांच सल में हम आगे ले जाने के लिए देश को हम अपना यह त्रिश्टी पत्र आज प्रस्तुत हम लोगों ने किया है 130 करोड देशवास्यों की आकांचा को पूरा करने वाला यह हमारा संकल पत्र है आजारी के 75 वर्ष पूरे होने पर जिस नए भारत के नर्मान के प्रति हमारी सरकार की प्रतिबद्दता है उसे दोहराते हुए यह संकल पत्र आज आधर्णी प्रधान मंत्री जी की आधर्णी चुनाओं होते हैं बराबर भुष्णापत्र और तरह तरह के नामों से मैंने मैंनिसेस्टो हर राजनेटिक पार्टी के द्वारा जारी किया जाता है इतना ही नहीं चुनाओं के द्वारा राजनेटिक पार्टी के नेताओं के द्वारा लोगों से तरह तरह के वादे किय कि यो भी वादे नेटाओं के दोरा पहले किये गए हैं सब आ September से पूरे हो गए होते हैं ता आज हमारा भारत दुनिया का सबसे ताकतवर्डी मिन गया होता हमारा भारत दुनिया का ढ panscent दर धनमाने देश LAUGHTER होता है नेताओं की कृती और कफंग वर्ड्स और डीट्स इनमें अंतर होने के कारव है भारत में विश्वास का संक्ट क्राइशिस अप क्रेडिबिल्टी पैदा हुई है और मैं कहना चाहूंगा कि हमारे प्रणामंत्री जी के नेत्रतम इस सरकार ने उसे पूरा करने की अपनी भरपूर कोशिश किया जो कहा था उसे किया था यानि क्राइशिस अप क्रेडिबिल्टी को हम लगों ने शिनवती के रूप में शीकार किया है और हम उस पर विजय प्राप्त करने में भी काम्याब रहे हैं मैं इस संकल्पत्र के कुछ प्रमुख विंदूं की तरफ आपका ध्याना गर्चित करना चाहूंगा विस्तार मेरी मैं जाऊंगा तो लंबा समय लगेगा जहां तक किस संकल्पत्र का प्रश्ण है यह वेबसाइट पर अवलोड प्लापलोड हो चुका है आप लोगों तक थोड़ी ही दिर में पहुंच जाएगा या पहुंच गया होगा राष्णवाद के प्रति हमारी पूरी प्रतिबद्धता है और इतना ही नहीं आतंगवाद का यहां तक प्रति में उसके प्रति हमारी जीलो टॉलरेंस की पालची थी है और जब तक आतंगवाद समफ नहीं होगा तब तक हमारी जीलो टॉलरेंस की पालची आतंगवाद के प्रती रहेगी यूनिफार्म सिविल कोड इसके प्रती इसको लागू करने के प्रती हमारी प्रजबधता थी है इस काम को करेंगे भारत में होने वाले इन्फिल्ट्रिशन अवैद घुस्पैट को रोकने के लिए जितने भी सक्ति कर दी होगी हम वह सक्ति करेंगे लेकिन घुस्पैट को पूरी तरह से रोकेंगे Citizenship Amendment Bill के बारे में भी अस्पष्ट करना चाहता हूँ कि बिल्कुल दो टूक सब्दों में Citizenship Amendment Bill को हम पंतत के दोनों सब्दों से पास कराएंगे और उसे हम लागू करेंगे लेकिन यह भी आस्पष्ट करना चाहते हैं हम किसी भी राज्य की चाहे कल्चरल हो अथवा लिंग्विस्टिक हो आइडेंटिटी पर आँच नहीं आने लेंगे जो भी उनकी पहचान है उसकी पूरी तरह हम प्रिजर्व करेंगे उसे और उसे हम पूरी तरह से प्रोटेक्ट करेंगे सब मिलाज उलाकर कहना हो तो मैं कह सकता हूँ कि डेश की सुरक्षा के साथ हमारी सरकार किसी भी सूरत में समझगता नहीं करेंगे राम मंदर का जहां तरह प्रस्ण है इसलिए चुनावी घोशना पत्र में भी हम लोगों ने जो संकल्प किया था उसी संकल्प को हम दोहराते हैं सभी संभावनाओं को तलास करेंगे और हमारा यह प्रयत्न होगा कि जल्दी से जल्दी स्वहार्द पून बातारण में रमपद्य राम मंदर का निर्माण हो जाए मैं यहां पर मैं यहां पर जो इस देश का सबसे बड़ा प्रडूशर और सबसे बड़ा कल्यूमर है फॉर्मर उसके बारे में कहना चाहूंगा हमारे प्रधान मंत्री जी ने सासन की बागदोर समालते ही कहा था कि हम 2022 आते आते किसानों की आमदनी दो गुना करेंगे यह हम फिर से अपने उसी संकल को दोरा रहे हैं और उस दिशा में हम पांच वर्सों में तेजी से आगे बढ़े हैं इस तंकल पत्र में यह भी कहा है कि एक लाख तक का जो क्रेडिट कार्ड पर लोन मिलता है उस पर पांच वर्सों के लिए रेट आफ इंटरेस्ट जीरो पर्षेंट होगा सुन नफीश लिए ब्याजदर पर एक लाख का वर्करज देंगे ग्रामीř शर्टों का विकाज अमारी यह धारणा है कि जब तक इस देजस के किसानों का विकास नहीं होगा तब तक सच मुछ हमारे इस के विकास का जो स्वापन है वकार नहीं हो पाएगा इसी दिए इजढ़िक शयोक्त पर सिंदिदेते हुए हम लोगों ने फैसला किया है कि मारे प्रधानमंत्री जी ने द्यक जी ने 25 लाग करोड तक का ग्रामीडी शेतर के विकाथ पर 5 वर्सों में खर्च करेंगे 25 लाग करोड अब यहाल में एक किसान सम्मान निधी योजना आधर्णी प्रधानमंत्री जी के द्वार लांज की गई ती यानि एक इनकम सपोर्ड था इस देश के किसानों के लिए 6,000 रुपिया प्रतिवर्स जिनके पास 2 हेक्टेर से कम की जमीन है उनको दिया जाएगा पहली किस्त जा चुकी है दूसरी किस्त जाने वाली है लेकिन मैं यहां प्रसंसा करना चाहता हूँ प्रधानमंत्री जी की संबेद अंसीलता को जब इनके साथ इस संकल पत्र को तय प्यार करने के लिए बैठेते हैं तो इनके उन्होंने यह कहा प्रधानमंत्री जीने की मुझे कुछ अजीवों गरीब लगता है कि हम कोई भी लाव यह दी देना है तक किवल कुछी लोगों तक हम क्यों सीमित रखना चाहते हैं दो हेक्टेर तक काही किसान नहीं बालकि जो भी किसान होगा उस सभी किसानों को हम यह अनकम सपोर्ट 6,000 रुपय का बेंगे यह जो है उन्होंने कहा और उसको हम लोगोंने अपने संकल्फटर में सामिल किया है सभी किसानों को यह किसान सम्मान निदी का लाव मिलेगा बड़ी बात यह भी हम लोगों ने फैसला किया है आजाद भारत के इतिहास में साथ किछी ने सोचा नहीं होगा किसमाल और मार्जिनल फॉर्मर्स छोटे और सिमांद किसानों को पैंसन की सुबिधा भी देंगे साथ वरस के बाद पैंसन की सुबिधा भी देंगे राश्टी ब्यापारी आयोग हमरे देश के ब्यापारी समाज की बहुत लंबे अर्चे सी हमांग चली आ रही थी आयोग बहुत सारे बन गए लेकिन ट्रेडर्स का बिजनेसमेन का इनकी चिंता करने वाला अभी तक कोई आयोग नहीं मना तो इस संकल्प पत्र में हम लोगों ने यह संकल्प लिया है कि हम राश्टी ब्यापार आयोग बनाएंगे और राश्टी ब्यापार आयोग जो बनाएंगे इनेक्टिव यह आयोग नहीं होगा बेलकि भेरी इफेक्टिव आयोग होगा एक ऐसा हमरास्टी ब्यापारी आयोग बनाएंगे यदि हम लगोज सीमान किसानों को पेंसन दे रहे हैं तो अपने देश के हम अपने ब्यापारीयों को नहीं छोड़ सकते इसलिए हम लोग उने यवी संकल पत्र में कहा है कि हम देश कें चोटे दुकांदारों को भी पेंसन की support 60 वर्स के बाद मुख्या कराएंगे समावीची विकास इंकलोसिव ड्रोथ इस देश का होना चाहिए यह हम सब की चाहत तमाज के समी वर्ग है चाहे यस्टी हूँ चाहे यस्ती हूँ हों जाय महिला हों दिब्यां हों कोई छूटे ना सब काभिकास होना चाहिए यह इसका पूरा तंगउप हमने अपने संकल पत्र में लिया है और मैं आप से डिवेदन करूंगा कि आप जो हमारा संकलपत्र है इसके डिटेल में उसके विस्तार में जाए तो सारी चीज आपको वहां पर मिल जाएंगे एक संकट और संकट ही नहीं बलकि मैंसे देश की देख शुरूती भी बांता हूं जो समय समय पर पैदा हुआ है रिजिनल डवलप्मेंट को लेकर रिजिनल इंबैलेंस च्छत्री असंतुलन है हम लोगों नहीं है किया है भारत के अंदर जो रिजिनल इंबैलेंस है उसको हम समाप्त करके ही दम लेंगे और मैं प्रधान मंतरी जी को विश्वेत रूप से बढ़ाई देना चाहता हूं जबसे आपने प्रधान मंतरी के जम्मेदारी तौपी है बराबर आपने इसकी चर्चा की है और श्यत्री असंतु इस देश को बहुत बड़े खर्च का वहन करना पड़ता है बहुत बड़े खर्च की जम्मेदारी समाल नहीं पड़ती है पैसा किसका खर्च होता है जो हमरे देश के आम नागरिकों की जेब से पैसा आता है करों के रूप में वही खर्च होता है कोई भी संबेदन सिल प् हार महिने चुराव नहीं होने चाहिए यह भी हम लोगों यह संकल्स पर इसमें लिया है कि हम इस पर बाहत करेंगे और इस पर कंसेंस बनाएंगे यह भी हम लोगों का संकल्प है गोड़ घुट गवरणbell जहां तक प्रस्ष्न है गोड गवर्नेंस के बारे में मैं समझता हूं कि कोई बहुत लंबी चोड़ी बात करने की आवश्यक्ता नहीं है यह सभी सभी कार करते हैं यहां पर हमने बहुत सारे स्ट्रक्श्रल और प्रसीजरल रिफार्म्स किये हैं वहीं पर सिस्टम में भी काफी चेंज़ेज लाए हैं उदाहन तो हमारे पास कई है लेकिन मैं एक का उदाहन देना चाहता हूं डाइरक्ट बेन्फिट ट्रांसर सिस्टम से जो सहाइता चाहे वो वीडो पेंशन हो ओल्डेज पेंशन हो जाहे वो कोई ससिडि हो यह पहले मेडिल मैं के मार्जम से जो लोगों के द्वारा पहुंचती थी अब वो डाइरक्ट बेन्फिट ट्रांसर सिस्टम के मार्जम से पहुचना प्रारंब हुई है जिसका परणाम यह हुआ है कि हम लोगों ने एक लाख दस हजार करूर रुप्य की बच्ट की है सिस्टम में चेंज लाने का यह लाब होता है प्रोसीजर्स में चेंज लाने का इतना बड़ा यह लाब होता है करेंगे मारे केंद्र राज्य सरकारों के संबंद बहुती बहतर हों प्रगाड हों हम उसको और अधिक मजबूत करने के लिए जो भी आवश्यकों का कदम उठाएंगे मैं मित्रों यहां बहुती संचेप में का और चर्चा करना चाहता हूं कि हमारे प्रधान्वंत्री जी ने अपनी प्रगद्धता दोहराई है बार बार कि 2022 तक हम नए भारत का निर्मान करेंगे जब आजादी के 75 वर्थ पूरे होंगे तो उसको पूरा करने के लिए हम क्या-क्या करने वाले हैं तो ऐसे हमने लगबद 75 स्टेप्स 75 कदम तेंगे हैं मैं उनमें से सारे पॉइंट्स की चर्चात नहीं करूँगा लेकिन कुछ से इडियन पॉइंट्स 2022 तक कितानों की आई को दो गुना करेंगे और 60 बरस की आयू की उपरां सामाजी की सुरक्षा सुनिशित करने के लिए चोटे और सिवान किसाने होट पैंसन योजना इसकी मैंने चर्चा कर दिया प्रदानमंत्री किसी सिशाई योजना के अंदर गत सभी सिशाई परियोजनाएं पूरी करने की दिशा में काम करेंगे क्योंकि 20 साल 25 साल 30 साल से इरिगे संखे बहुत तारे प्रोजेक्ट जो हैं लंबित पड़े हुए हैं उन्हें पूरा करेंगे और मूल धन के सामानने परभुकतान की सर्थ पर सुन्य प्रतिशत ब्याज दर पर एक से पांच वरस के लिए एक लाक रुपे तक की का हम क्रिशी रण देंगे इसकी वी चर्चा की है मैंने और लेंड रिकार्ड का डिजिटाइजेशन करेंगे उसका जो है हम डिजिटी करन करेंगे युआ के लिए और शिक्षा के चर्थ में कई कदम है लेकिन दो की मैं यहां चर्चा करना चाहूंगा उतक्रिष्ट प्रबंधन संस्थाओं में सीटों की संख्या बढ़ाने के दिशा में भी हम काम करेंगे हम सीटों की संख्या मैनेजमेंट की जितने भी शूट से उसमें बढ़ाने का ब्रयत्म करेंगे जो हमारे एक्सलेंट हमारे इंजिनिंग इंस्यूशंस हैं उनमें भी हम सीटों के नंबर को बढ़ाएंगे एक्सलेंट इंजिनिंग कॉलेजेज जो संस्थाएं हैं इंजिनिंग उनमें भी हम बढ़ाएंगे और इतना है नहीं ला से जुड़े जितने भी इंस्यूट्स हैं, ला कालेजेज हैं, उन्हें में भी सीटों को पढ़ाने की दिसा में हम कदम उठाएंगे, बुनियारी धांचा बने एक इंफ्रास्ट्रक्ट्ट्चर डवलप्मेंट के लिए, प्रतेक परिवार के लिए पक्का मकाम जिसको कि ध्यक जी ने भी कहा है, अधिक से अधिक ग्रामीन परिवारों के लिए यल्पीजी गैस सिलिंडर, लेकन ध्यक जी ने कहा है कि हम सभी गरीब परिवारों के लिए यल्पीजी गैस सिलिंडर मुहया कराएंगे, तो हम इस लक्ष को हासिल करके ही दम लेंगे, सभी घरों का 100% बिद्धिती करना Power in every village Power for all यही लक्ष रखकर हमारी यह सरकार मोरी जी के नियत्रत्य में काम कर रही है प्रते घर में शोशाल है 98% घरो में इस लक्ष को हमने हासिल किया है सभी घरो में सख्ष पे जल की उपलब्दता यह भी हम करेंगे सभी घरों में सवक्ष जल पीने के लिए मिले पीने का पानी मिलना शाए National Highways National Highways का काम बहुत अच्छा हुआ है National Highways की लंबाई है जितनी उसको हम दो गुना करेंगे जस्ट डबुल करेंगे हम इस लक्ष के साथ अपने कदम आगे बढ़ेंगे और सहरों और गाओं में ODF प्लस और ODF 2 प्लस दर्जा प्राप्त करने के लिए स्वक्ष भारत मिशन के अंतरगत 100% कचरा संग्रह सुनिश्चित करेंगे Waste Management 175 गीगावाट Renewable Energy नवी करणी उर्जा शमता के लक्ष को हम प्राप्त करेंगे Railway के द्रिश्चिशे 2024 तक सभी जितने भी rail पटरियां है कोशिश यही होगी कि लगबग अधिकांत rail पटरियों का broad gauge में परिवर्तन हो जाए 2020 तक यवी हम लोग की कोशिश होगी कि सभी rail पटरियों का electrification विद्धिट्वी करन वो पूरा हो जाए हेल्थ की द्रिश्चिशे आयुस्वान भारत के अंतरगत 1.5 लैक हेल्थ और वेल्नेस सेंटर को ले जाएंगे यह तिल्फ काम चल ला है 75 नए medical colleges और post graduate medical colleges की भी अस्ठापना की जाएगे और गरीबों के लिए उनके डरवाजे पर ही गुड़मत्ता पूर्ण प्राथमिक चिकित्सा सेवा तुनिश्चिद करने के उद्देश से सभी स्वास्य वेल्नेस के अंदरों पर टेली मीडिसन यव्डाइगनोस्टिक लगों ने लक्ष सामने रखा है त्रेंड डॉक्टर और जनसंख्या क्या अनुपात आज बहुत अडिक डॉक्त का हमारे कम मैं पूरी कोशिश हम लोगों की होगी त्रेंड डॉक्टर और जनसंख्या के बीच का रिश्यो कम से कम 1-1-1-1400 एक अनुपात 14 सब हो जाए यह हमारी यह पूरी कोशिश होगी है पोशन अभियान के अंतरगत को पोशन का अस्तर घटाने के लिए और कुपोशन में कमी का दर तेज करने का भी लक्षम लोगों ने इंदरधादिक किया है कि एकोनामी अर्थ व्योस्ता इसका जहां तक प्रस्ण है यह बताने की आवश्चक नहीं है सारा देश अब इसमें परचित है यह आप दूइंग विजनेस रैंकिंग में भारत की रैंक और भी बहतर बना देका काम करेंगे और भी बहतर अभी मैं बोल नहीं रहा हूं कि टा करने के दिशा में हमारा यह अब प्रयत्न होगा और सुख्ष ममध्यम और लगू उद्योगों के लिए एक खिड़की अनुपालना युम विवाद समाधान प्रणाली तैयार करने की दिशा में काम करेंगे यानि हमारे यह मैं समीश के जो उद्यों मश्याओं का समाधान यह हम पूरी तरह से सुनिश्चित करेंगे इस तिर्कर परणाली सुनिश्चित करने की दिशा में भी कारे करेंगे गुड गवर्नेंस के दिश्चित से प्रतेक व्यक्ति को पाँच किलो मीटर के भीतर बैंकिंग सेवा उपलब्द हो इसे हम इंश्योर करेंगे अधालतों का भी डिजिटाइजेशन का सिलसिला चल ला है हम इसको डिजिटाइज भी करने की कोशिश करेंगे और इसे बाडर राइज भी करने की कोशिश करेंगे डिजिटल ट्रांजेक्शन डिजिटल लेन देन को भी हम बढ़ावा देंगे और जहां तक सरकारी प्रक्रियाओं का परस्थन है उसे पूरी तरह से डिजिटल बनाएंगे इंक्लूसिव ग्रोथ सभी बच्चेओं का ठीका करना इस काम को हुआ है और सभी सरकारी इमारतों को सुगम बनाने का भी प्रयास करेंगे हर आदिवासी स्वतंता सेनानी हम शे आदिवासी स्वतंता सेनानी संगरहालों के दिर्मान का कार्य हम पूर्ण करेंगे आदिवासियों के लिए जो उनके स्वतंता सेनानी है पंच तिर्थ सरकिट का विकास पूर्रा करने के दिशा में हम काम करेंगे जैन समाज चोटे दुकानदारों को प्रधानमंत्री समयोगी मांधन योजना में समलित करेंगे और सभी असंगटित मजदूरों के लिए ब्यापक सामाजी सुरक्षा कभरेज के साथ बीमा पेंसन आदी यह सब सुनिश्चित करेंगे महिलाओं के लिए महिला कारेबल भाग है काफी बढ़ा है और अधिक आगे बढ़ाएंगे तीन तलाग के विरुद्ध कानून बनाकर मुस्लिम वहिलाओं के लिए हम न्याय सुनिश्चित करेंगे सांस्कृतिक धरोहर 2022 तक सक्ष गंगा का लक्ष्यम प्राप्त करेंगे स्वदेश डरसन प्रसाद और हिर्दय योजना के अंतरगत सभी परियोजनाओं को एक कारे को सिगरता से पूरा करेंगे सबीर आफसी संग्रहालियों के संग्रहों का डिजिटाइजेशन करेंगे मित्रो यह सब जो प्रमुक हमारे विजन डाकुमेंट के बिंदू थे पॉइंट्स थे उस और मैंने आप सब का जहाना कर्शित किया है और मैं पुनह इस बात को दोहराना शाहता हूं कि हमारी सरक के ही दम लेंगे इसी संकल्प के पात हम आया है संकल्प पत्र 20 सवासियों के समग से प्रस्तुत कर रहे हैं आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद